नादानिया करकर एक के बाद एक कुर्बान होते जा रहा है वियाईपी रोड पर इस्टेंड के अंदर कल चला गया बहुत कीमती सर्माया है हमारे नोजवान ये बच्चे जो है पोपाल शहर के नोजवान सडक और खास तोर पर बियाईपी रोड पर गाड़िया न दोड़ाए आए दिन होते हैं बियाईपी रोड पर हास से शहर का वेस्टम रोड और उस पर स्टेंड करते नोजवान कई नोजवान इस रोड पर घायल तो कई गंफिर घायल और कई अप बच्चे जो हैं बहुत कीमती हैं इनकी एहमियत है ये मिल्लत का वो सर्माया है जो घर का मुस्तक्बिल भी और मुल्क का मुस्तक्बिल भी और शेहर का मुस्तक्बिल भी इन्ही के कांदों पे उम्मीद लगाए बेठाए और ऐसे हालात में ये बच्चे जरजरा सी नादानि बच्चा बखराईद पर मुझसे बिलने आया था बहुत अच्छा बहुत खूबसूरत बच्चा था आज भी उसकी शक्ल आंखों में बूज रही जब मेरा यह हाले में उसके दोस्तों का महले वालों का यह हाले तो घर वालों का क्या होगा मैं वपाल शेर के नोजवान बच्चों से दर्खास करूँगा महरबानी करके फजिर के बाद घर में तिलावत करें या कारोबार करें या आराम करें लेकिन इस्टेंड बंद कर दें वी आई पी पे जाए क्योंकि एक के बाद एक कई साल से मैं अपने एसे नोजवान सांतिय को खोता हुआ देख रहा हूँ इस से पहले नासिर अरव अनसारी हमारे एक दोस्ते हैं उनका बेटा शहीद हुआ हमारे एक और दोस्ते अनवर मिया उनका बच्चा शहीद हुआ एक मिलने वाले कोईफिजा के थे उनकी बच्चे शहीद हुए ना जाने कितने बच्चे मह मुपाल से मुकेश सिंग की रिपोर्ट, अब इक लिए बस अतना ही, हमारे चैनल में रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर्ड शेर्ड सबस्क्राइब करें